कि वेलकम्टेस्ł्म Classes last lecture मैंने आपकोreditul만 movement के वारे में पढ़ाया था उस में रृत्स पाइए कुसे हैं फिर उसके इस डीव्लॉक में डिफिर्सी सर्टर का डिफिर्स और इन दोनों में D-block element कौन से होगा, अब हमें यह जाना है, कि जो transition element होते हैं, उसका classification कैसे करते हैं, तो अगला topic यहीं है आज का, कि classification of transition element, ठीक है, अब इसका जो classification करेंगे, यह किस basis पर करेंगे, तो यह होगा, on the basis of last electron, enter in which D-subcell, transition element क्या होते हैं, जिसमें last electron D-subcell में inter करता है, उसी को transition element करते हैं, अब उसका classification करेंगे, उसमें ऐसे करेंगे कि, किस D-subcell में जा रहा, जो last electron है, वो किस D-subcell में जा रहा, अब D-subcell कौन कौन से होते हैं, 3D वाले होते हैं, 4D, 5D, 3D, D-subcell होते हैं, तो किसमें जा रहा, उस basis पे, इसका classification करते हैं, तो अगर जो last electron है, वो अगर, 3D-subcell में अगर जाता है, तो इस series को बोलते हैं, तो इसका नाम हो जाता है, कि 3D series, या फिर एक और नाम होता है, जिसको बोलते हैं, first transition, series, सबसे पहला जो होता है, जिसको बोलते हैं, first transition series, total mila के, 4 होते हैं, पहला है first transition series, दूसरा है जिसको बोलते हैं, second transition, series, और यह, इसके जो last electron हैं कहा हम जाते हैं, तो 4D-subcell में जाते हैं, इसलिए इसका नाम होता है, 4D series गोई बोलते हैं इसको उसी तरह अगला जो last electron है किस में जाएगा 5D subcell में जाएगा इसलिए 5D series बोलते हैं और यह कौन सा आता है यह होता है third transition अब जो अगला आता है उसको बोलते हैं 6D series बोलते हैं क्योंकि इसका last electron कहां जाता है 6D subcell में जाता है और साथ में दूसरा नाम क्या है इसका बोलेंगे fourth transition से डिसन तो टोटल मिला के transition element का classification करते हैं तो उसको चार सी बाटा गया है जो पहला होता है जिसको बोलते हैं फर्स टांजीशन सिरीज दूसरे बोलते हैं transition series तीश्रे को ट्रड तानिशन से यहीं चार सीरिज में बाटा गया है transition element को जो 3D series होता है उसको 3D series भी बोलता है second को 4D series भी बोलता है और 4D series को उस्क्त उसी बोलता है अब यह सारे series हैं सभी में क्या होता है 10-10 element पाहिए जाता है होंगे उसीन हे तरीके से भी क ten element होता है bet Als कि क्योंब होता है सबसें एक और 124-25-25 होते और एक और हमीटर mendow यह उसकता है इसलिए यहां पर एक हों गया दो हो गया थीन हो होग गया चार होगा 5 हो गया च्छह साथ आठ नौ और 10 तो टोटल डी शब्सेल में अगर इंटी करना है तो टोटल मिला के 10 Elements पासिबल है इसलिए इसमें क्या होत्ते हैं हर सीरीज में जैसे फर्सी इ depths होते हैं इसमें ही 10 ऑलिए 10 फाले मी कितने होंगे 10 elements यह होंगे तो टोटल मिलाके जो डी सबसे लाइसमें चालीस elements होते हैं जिसमें से जिसको दस-दस elements डिवाइट किया गया है फर्स टांजिशन सेकेंड टांजिशन थर्ड टांजिशन और फोर टांजिशन से बोला गया है अब इस टॉपिक से और यहीं वारा प्लासिफिकेशन आफ टांजिशन elements में आजिकतर question पूछता है और यह question दो नमर का पूच देता है कि classification आफ टांजिशन treatment क्या होता है इसके बारने बताना तो उसमें साहय है लिखनी है कि चाल स्रीज होते हैं और इसısı serie is बोलता है और उस एसा क्यों बोलता है क्योंकि जो होता है इसमें जो लास्ट टाना मों किसमें जाता है जबकि सेकंड वाला है इसमें जाएगा 40 बोलेंगे इसलिए 40 बोलेंगे उसी तरह लाई यह और यह सब यह अब जो 10 elements होते हैं वह कौन कौन से होता है वो भी जानना होता है ठीक है जो 10 elements होंगे इसमें कौन कौन से को जानना है तो जो 3D series है इसमें जो elements होते हैं वो होते हैं कि इसको याद करने के तरीका क्या है सक्तिवान करे मना फिर कौन निकाले कुवे से जान यह ही चीश है याद करने के लिए और यह सकते हैं इस पूरिए है प्लॉक को हम हम करता है जो अंगला है सकती अहान करें आधा लिकाल फिर कौन निकाल है यारी जरा निभाना मौद तक रुकावट राहे पड़ी आगे चलकर ठीक है आगे चलकर तो अगला यह है फोडी स्रीज में यह सारे करने तरीका क्या है ला हफ्ता वर्ना रमेश और इंदर पीटेंगे और हास्पीटल जाओगे अगला यह है तो यह सारा सीज आपको मिल जाएगा याद करने के लिए आप दुबारा देख सकते हैं उसमें अगला देखते हैं शिक्सडी स्रीज का तो सीजी सीज के लिए याद रखने तरीका क्या है ब्लू कलर से लिए अच्छा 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 और डी सर्मा सर्मा की बुक में हैं मैथ के मैथ हो गया मैथ के के कोन तो अगला यह है जो शिक्सडी स्रीज है उसको कैसे याद करना है अच्छा आडी सर्मा की बुक में है मैथ के डिफरेंस रेंज के कोन यह टोटल क्लासिफिकेशन था टांजिशन एलमेंट का इसका प्रापर आपको नोर्स भी मिल जाएगा डिस्किप्शन बाक्स मे तो आज के डिस्किशन बाक्स में आपको दो लिक मिलेगा एक लिक मिलेगा इसको कैसे याद करना है प्राडिक टेबल को और दोसा लिक मिलेगा इस पूरे का नोर्स और यह नोर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको प्रापर नोर्स मिलना है सारे नोर्स आपको सेम लेगा साथ मुस्के नोस भी प्रवाइड करा जाएंगे तो आज के लिए सिर्फ इतना है